नमस्कार, मैं RenuMishra अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में मैं बना रही हूँ दो रंग के कपड़ों से बहुत ही सुंदर बैग। अगर आपके पास भी दो कलर का कपड़ा बचा हुआ है तो उसको मिला के आप ये सुंदर सा बैग बना सकते हैं। दिखने में जितना सुंदर है ये बैग, बनाने में उतना ही ज़्यादा आसान है। वैसे इस बैग को बनाने के लिए टोटल कपड़ा हाफ मीटर लगेगा, आधा मीटर कपड़ा में ये बैग बन के तैयार हो जाएगा। इस बैग में दो पॉकेट हैं, एक पॉकेट सामने की तरफ है और एक छोटा सा पॉकेट बैग में अंदर की तरफ भी है। इस बैग को मैं वेलवेट के कपड़े से बना रही हूँ। आप इसे किसी भी कपड़ा, किसी भी फैब्रिक से बना सकते हैं। अगर आपके पास सूट या फिर Blouse piece बचा हुआ है तो उसको भी यूज़ करके ये बैग बना सकते हैं। आइए देखते हैं कैसे बनता है ये प्यारा सा बैग। इस बैग को बनाने के लिए सबसे पहले इस तरह के ये तीन पीस मैंने लिए हैं। अब इन सब का नाप देख लेते हैं। तो ये जो पीस है इसकी लंबाई है सेवनटीन इंच, सत्रह इंच इसकी लंबाई है, चौड़ाई है इसकी इलेवन इंच यानी कि ग्यारह इंच। सेवनटीन बाई इलेवन का इस तरह का दो पीस हमें लेना है। देखिए ये दो पीस हैं, दोनों बराबर हैं। सेवनटीन बाई इलेवन का दो पीस है। उसके अलावा देखिए ये दूसरे कलर का कपड़ा है, इसकी लंबाई उतनी ही रहेगी सेवनटीन इंच और इसकी जो चौड़ाई है वो साढ़े छः इंच है यानी कि सिक्स पॉइंट फाइव इंच। अब ये जो तीनों है ना, इन तीनों कपड़े को मिला के हमें आपस में सीलना है। तो बीच में ये जो प्लेन वाला कपड़ा है उसको रखूँगी और दोनों साइड में ये प्रिंटेड वाला कपड़ा रख के तीनों को मिला के इस तरह से सिल लूँगी। तो ये देखिए तीनों को मिला के इस तरह से सिल लेना है। पहले ये दो को सिल लेते हैं। अब जो दूसरा पीस है उसको दूसरी साइड में इस तरह से मिलाते हुए सिल लेना है। तो अब ये देखिए तीनों पीस जुड़ गया है ना। इसके बाद हमें क्या करना है ना, क्विल्ट करना है। इसको क्विल्ट करने के लिए हमें लेना है अस्तर। अस्तर के लिए आप कोई भी नया पुराना कपड़ा ले सकते हैं। मैंने ये साड़ी लिया है अस्तर के लिए। और फिर बीच में रखना है इस तरह से फोम। तो ये जो फोम है ना, ये हाफ इंच मोटा फोम है। फिर उसके ऊपर रखेंगे ये मेन फैब्रिक। अब इन तीनों को मिला के हमें क्विल्ट कर लेना है, सील लेना है। तो देखिए तीनों को इस तरह से रखते हुए मिला के और फिर पहले इस तरह से सीधी सिलाई इस पर कर लेनी है। फिर इस पर ये इस तरह से खड़ी सिलाई कर लेंगे तो ये क्विल्टिंग हो जाएगी। तो ये देखिए क्विल्ट हो गया है। क्विल्ट होने के बाद अब इसकी टोटल लंबाई 27 इंच हो गई है और चौड़ाई तो उतनी ही है 17 इंच। अब इसके बाद हम पॉकेट बना लेते हैं। तो पॉकेट की जो लंबाई है वो है सिक्स इंच और इसकी जो चौड़ाई है वो है फाइव एंड हाफ इंच, मतलब साढ़े पाँच इंच। अब इसके ऊपर सिक्स इंच का जिप हमें लगाना है और ये आपके पास कोई सा भी लेस वगैरह या पैच हो तो उसको इसके ऊपर लगा सकते हैं। तो सबसे पहले इसमें देखिए बीच में मार्क कर लें। तो ये बीच में मार्क मैंने कर लिया है। अब बिल्कुल सेंटर में ये जो मेरे पास ये पैच है ना, इसको रख के और फिर इसको चारों तरफ से सील लूँगी।
तो अब ये लगाने के बाद अब हम इसमें ऊपर की तरफ जिप लगाएंगे। तो जिप को उल्टा रख के पहले सिल लेना है, फिर पलट के जिप को ऊपर की तरफ करते हुए इस पर हम प्रेस स्टिच करेंगे। तो ये जिप इसमें लग गया है। अब इसे हमें बैग में लगाना है। तो इसको पहले बीच से हम फोल्ड करेंगे और इसमें सेंटर में मार्क कर लेंगे ऊपर की तरफ। ये सेंटर में मार्क मैंने कर लिया है। अब जो बैग है ना उसको लेंगे और उसमें भी बीच से फोल्ड करते हुए और सेंटर में मार्क करना है। अब ये दोनों में सेंटर में मार्क हो गया है ना। अब जहाँ पर ये बैग में हमने सेंटर में मार्क किया वहाँ देखिए नीचे की तरफ थ्री इंच पे मार्क कर लें। अब ये देखिए ऊपर से नीचे की तरफ थ्री इंच पे इस तरह से पॉकेट को रखते हुए सिल लें। नीचे की तरफ एक बार फोल्ड करके उसके बाद सिलना है। तो ये देखिए ये सामने वाला ये पॉकेट लग गया है। इसके बाद हम इसमें अंदर की तरफ भी पॉकेट को लगा लेते हैं। तो उसके लिए इस तरह का प्लेन कपड़ा हमें लेना है। अब ये जो प्लेन कपड़ा है इसकी जो लंबाई है वो है एट एंड हाफ इंच यानी कि साढ़े आठ इंच और इसकी जो चौड़ाई है वो है साढ़े छः इंच। अब साढ़े आठ इंच लंबा जिप लेना है और जिप को जैसे हमने सामने वाले पॉकेट में लगाया था वैसे ही इसमें भी जिप को लगा लेना है। तो ये देखिए पॉकेट में जिप लग गया है। अब इसमें भी हम सेंटर में देखिए दूसरी साइड मार्क करेंगे और पॉकेट में भी हमें सेंटर में मार्क कर लेना है। अब ये जो सेंटर में मार्क है वहाँ ऊपर से नीचे की तरफ थ्री इंच पे मार्क कर लें। अब ये देखिए थ्री इंच पे मार्क मैंने कर लिया है। अब ये जो पॉकेट है ना इसमें जो सेंटर में मार्क लगाया और बैग में, इन दोनों को इस तरह से मिलाते हुए और इसको देखिए तीन साइड से हमें फोल्ड करके सिलना है। ऊपर की तरफ सिलने के बाद बाकी का जो ये तीन साइड है ना इसको हम देखिए एक बार इस तरह से मोड़ते हुए उसके बाद इसको सिलेंगे। तो अब ये देखिए ये अंदर वाला जो पॉकेट है वो भी बन गया है। अब इसके बाद हम इसमें बेल्ट को लगाएंगे। तो देखिए दो पीस ये बेल्ट मैं ले रही हूँ।
रेडीमेड बेल्ट है, आप चाहें तो सेम इसी कपड़े का भी बेल्ट को बना सकते हैं। अब ये जो बेल्ट है, दोनों बेल्ट की जो लंबाई है, एक बेल्ट की जो लंबाई है वो है 43 इंच। तो 43 इंच लंबा दो पीस बेल्ट हमें लेना है। अब इसे हमें बैग में लगाना है। तो ये जहाँ पर ये ज्वाइंट है, दोनों कपड़े को जहाँ पर हमने मिला के सिला है वहीं पर इस बेल्ट को रखते हुए, और ये देखिए इसका आधा हिस्सा बैग पे और आधा हिस्सा पॉकेट पे आना चाहिए और इस तरह से हम इसको सिल लेंगे। और ये देखिए ऊपर से निशान लगा लें, ऊपर से नीचे की तरफ दो इंच पे निशान लगा लें। तो यहीं तक हमें ये बेल्ट को सिलना है। तो ऊपर से नीचे की तरफ ये दो इंच पे निशान लगा लिया है मैंने। अब देखिए यहीं तक हमें बेल्ट को सिलना है। बिल्कुल इसी तरह से दूसरी साइड भी निशान लगा लें इसी के बराबर, इस तरह से रखते हुए, और फिर इस बेल्ट को हम सिलेंगे। इसमें भी ऊपर से नीचे की तरफ दो इंच पे निशान लगा लें, जिससे कि सिलते समय आसानी रहे। तो अब फटाफट ये बेल्ट को भी हम सिल लेते हैं। तो यहाँ से देखिए इस तरह से सिलना शुरू करेंगे और फिर ये जो ऊपर निशान लगाया वहाँ से घुमाते हुए फिर इसको देखिए इस तरह से नीचे तक सिल लेना है। अब दूसरी साइड भी सिल लेते हैं, ऊपर की तरफ दो तीन सिलाई कर लें। अब ये देखिए एक साइड का हो गया, अब दूसरी साइड देखिए उसी के बराबर हमें इस बेल्ट को सिल लेना है। तो अब ये देखिए ये बेल्ट लग गया है। अब इसके बाद हम इस पर अब बेल्ट लगाने के बाद चारों कोने पे हमें राउंड शेप देते हुए कट करना है। तो देखिए दो दो इंच पे ये दोनों साइड से मैंने निशान लगा लिया है। अब दोनों निशान को मिलाते हुए इस तरह से राउंड शेप दे के और फिर इसको कट करना है। अब इसी तरह से बाकी का जो तीनों कोना है ना, उसको भी हम इसी के बराबर कट करेंगे। तो बीच से इसको देखिए इस तरह से फोल्ड करेंगे हम और फिर दूसरी साइड का भी कट कर लेना है। अब बिल्कुल इसी तरह से बाकी दूसरे साइड में जो दोनों कोना है उसको भी इसी के बराबर कट कर लेंगे। तो अब ये देखिए ये चारों कोना हमने राउंड शेप देते हुए कट कर लिया। ऊपर वाला भाग तैयार कर लेते हैं। उसके लिए क्विल्टेड पीस है, इसे फोम अस्तर लगा के सिला हुआ है। इसकी जो लंबाई है वो है 20 इंच यानी कि 20 इंच और इसकी जो चौड़ाई है वो है 3 इंच। तो 20 बाई थ्री का इस तरह का एक पीस हमें लेना है। अब इसको बीच से फोल्ड करके और दो बराबर भाग में हम इसको कट करेंगे। अब इस तरह से बीच से कट करने के बाद इसमें हमें लगाना है जिप को। अब ये देखिए बीच से कट कर लिया है मैंने और इसी के नाप का देखिए जिप लेंगे और कपड़े के ऊपर जिप को इस तरह से उल्टा रखते हुए पहले सिल लेना है।
अब जो दूसरा भाग कपड़े का हमने कट किया है उसको जिप के दूसरे साइड में मिलाते हुए सिलना है। अब इसको पलट के और दोनों साइड हमें इस पर प्रेस स्टिच करना है। तो अभी देखिए इसमें जिप लग गया है, रनर मैंने पहले से इसमें दोनों लगा के रखा हुआ है। अब इसको बीच से फोल्ड करेंगे और दोनों साइड सेंटर में निशान लगा लेंगे। तो अभी देखिए सेंटर में निशान मैंने लगा लिया है। अब जो बैग है ना उसमें भी दोनों तरफ बीच से इस तरह से फोल्ड करते हुए और इसमें भी सेंटर में निशान लगा लेना है। तो ये देखिए सेंटर में इस तरह से मैंने निशान लगा लिया है। अब दूसरी साइड भी हमें इसी के बराबर निशान लगाना है। अब ये देखिए निशान लगा लिया। अब ये जो जिप लगा वाला कपड़ा है इसमें जो हमने सेंटर में मार्क किया और बैग में दोनों को मिलाते हुए देखिए एक इंच दोनों साइड से छोड़ते हुए हमें पूरा बाकी सिल लेना है। अब ये देखिए साइड से देखिए एक इंच पहले ही हम ये सिलाई रोक देंगे, एक इंच छोड़ के हमें सिलना है। अब दूसरी साइड का सिल लेते हैं। बीच से मैं अक्सर सिलना शुरू करती हूँ, ये इस तरह का जब भी बैग बनाती हूँ इससे क्या है ना दोनों साइड बराबर रहता है, छोटा बड़ा नहीं होता है। तो अब ये देखिए ये एक भाग सिल गया है। अब दूसरा भाग जो है ना उसको हम लेंगे और इसमें जो हमने निशान लगाया है सेंटर में दोनों को मिलाते हुए और फिर सिल लेना है। तो इसको भी देखिए बीच से मैं सिलना शुरू करूंगी जिससे कि दोनों साइड बिल्कुल बराबर है और साइड से देखिए लगभग एक इंच बस छोड़ के तब सिलना है। तो अब ये देखिए ऊपर वाला भाग ही सिल गया है ना। अब बस बैग का जो साइड वाला भाग है उसको हमें रेडी करना है। तो उसके लिए सबसे पहले हम देखिए एकदम बीच में नीचे की तरफ इस तरह से निशान लगा लेंगे। अब ये निशान हमने लगा लिया है ना। अब ऊपर वाला जो ये भाग था ना जिसमें जिप लगा हुआ है इसको इस तरह से रखते हुए और इसी के बराबर बिल्कुल सेंटर में रखते हुए दोनों साइड निशान लगा लें। देखिए इतना ही चौड़ा हमें इसका ये बेस रखना है। तो अब देखिए हम लंबाई के लिए मेज़रमेंट ले लेते हैं। तो यहाँ तक देखिए निशान जहाँ तक लगाया है वहाँ तक इसका नाप आ रहा है नाइन इंच। तो नौ इंच लंबा और साढ़े तीन इंच चौड़ा जो भाग है ना इसको हमें रेडी करना है। तो इस तरह का ये दो भाग मैंने तैयार किया है। अब दोनों क्विल्टेड है, अस्तर फोम लगा हुआ है, लंबाई है नाइन इंच और चौड़ाई है साढ़े तीन इंच। अब देखिए इसको हमें क्या करना है, साइड में पहले ये ऊपर वाला भाग हम सिलेंगे, उसके बाद जो नीचे की तरफ हमने बेस में ये जो निशान लगाया है उसको इस तरह से देखिए दोनों को मिलाते हुए और फिर इसको भी सिल लेना है। तो ये ऊपर और नीचे का भाग सिलने के बाद फिर उसके बाद हम ये दोनों साइड वाला जो भाग है इसको सिलेंगे। अब इसके बाद देखिए ये नीचे वाला जो भाग है उसको हम सिल लेते हैं। अब ये देखिए ये दोनों साइड देखिए इस तरह से बराबर करते हुए पूरा सिल लेना है। तो अब ये देखिए एक साइड का ये पूरा सिल गया है ना, बिल्कुल इसी तरह से दूसरा वाला जो साइड है उसको भी हमें सिल लेना। तो इसको फटाफट सिल लेते हैं। बिल्कुल उसी तरह से सिलना है जैसे कि हमने पहले वाला भाग सिला था। अब ये देखिए ये पूरा सिलाई हो गया है ना। अब ये जहाँ पर सिलाई है ना वहाँ पर आप चाहें तो दो से तीन सिलाई कर लें, मजबूत रहेगा, या फिर इस तरह से दो इंच चौड़ा कपड़ा लें और पूरा पहले एक साइड सिल लें, पाइपिंग कर लें इसमें। तो पहले ये दोनों जो साइड वाला भाग है ना उसको पाइपिंग कर लें। हमेशा ये साइड वाला जो भाग है ना उसको पहले पाइपिंग करना रहता है, इससे फिनिशिंग रहती है। तो एक साइड पहले देखिए सिल के फिर दूसरी साइड डबल फोल्ड करके सिल लेना है। अब इसी तरह से दूसरी साइड भी। तो अब ये दोनों साइड वाला पाइपिंग हो गया है ना। अब हमें पूरे बैग में इस तरह से देखिए पाइपिंग कर लेना है। तो ये थोड़ा मैं जल्दी जल्दी दिखा रही हूँ, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाता है ना, तो फिर थोड़ा बोरिंग लगने लगता है। तो बस ऐसे ही इसको आराम से पूरा एक साइड पहले सिल लेना है।
अब ये देखिए पूरा एक साइड सिल गया है ना। अब हम क्या करेंगे, इसको दूसरी साइड पलटेंगे इस तरह से और डबल फोल्ड करेंगे, मतलब दो बार मोड़ के और इसको भी सिल लेंगे। तो इस तरह से देखिए डबल फोल्ड करते हुए और इसको भी पूरा सिल लेना है। तो इस तरह से ये पाइपिंग कंप्लीट हो जाएगा। बस इसी तरह से पूरे बैग में पाइपिंग कर लें। तो देखिए ये पूरा ये पाइपिंग मैंने कर लिया है। अब देखिए पूरे बैग में कितनी अच्छी सी फिनिशिंग आ गई है और ये जो बैग है वो भी मजबूत हो गया है, दिखने में भी अच्छा लग रहा है। देखिए कितनी आसानी से ये बैग बन के तैयार हो गया है। अब इस बैग को हम सीधा करके देख लेते हैं, कोना वगैरह अच्छी तरह से निकाल लेते हैं इसका। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये बैग, मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर करें, ताकि मैं आप सबके साथ और भी अच्छी अच्छी नई नई वीडियो शेयर कर सकूं। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.